गाइस गिट और गिटहब तो आप में से सभी लोगों ने यूज़ किया होगा। गिट एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है जो कि आप लोगों को आपका कोड मेंटेन करने में मदद करता है और गिटहब एक सर्विस है जो कि आप लोगों को मदद करती है गिट रिपोजिटरीज होस्ट करने में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आप अपने सर्वर पर किस तरह से अपनी गिट रिपोजिटरीज को होस्ट कर सकते हैं। ऐसा उन ऑर्गेनाइजेशंस के लिए आइडियल होगा जो कि गिटहब को अपने कोड का डेटा नहीं देना चाहते हैं। आज की तारीख में बहुत सारे कोड पर बहुत एआई वगैरह ट्रेन हो रहे हैं। ऐसे में ऑर्गेनाइजेशंस का एक बहुत बड़ा कंसर्न होता है कि किस तरह से अपने सोर्स कोड को प्रोटेक्ट किया जाए, ना गिटहब को दिया जाए, ना किसी भी होस्टेड सर्विस को दिया जाए, अपने पास रखा जाए। और इसी के लिए यूज करते हैं हम लोग GitLab का। GitLab की सहायता से आप लोग कोड को होस्ट कर सकते हो अपने सर्वर पे और अपने सर्वर पे होस्ट करके आप लोग उसको बिल्कुल गिटहब की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे करते हैं ये सब चीजें एग्जैक्टली, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में। Let's get started. So guys, मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और मैं यहाँ पर अपने Akamai अकाउंट में आ चुका हूँ। अगर आप लोग फॉलो अलॉन्ग करना चाहते हो फ्री ऑफ कॉस्ट जो भी मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक का इस्तेमाल कर सकते हो, जिसमें कि आप लोगों को मिलेंगे hundred dollar sixty day credit. और आप hundred dollar sixty day credit का इस्तेमाल करके ये सब कुछ जो मैं ट्राई कर रहा हूँ, करवा रहा हूँ और प्रैक्टिस वगैरह आप लोगों की अच्छी हो जाएगी, आप लोग एक्सेस कर सकते हैं absolutely free of cost. Create पर क्लिक करूंगा, लिनोड पर क्लिक करूंगा। बेसिकली आइडिया यहाँ पर यह है कि हम लोग GitLab को सेटअप करेंगे एक सर्वर पे। अगर आप लोगों को गाइड चाहिए GitLab को सेटअप करने की तो वो आपको मिल जाएगी, लेकिन अभी मैं मार्केट प्लेस पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैं GitLab को ढूंढूंगा। आप लोग सर्च भी कर सकते हो, बट मुझे यहाँ पर ये जो GitLab है वो दिख गया, आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो। मैं आई पर क्लिक करके deploy GitLab through the Linode market place, ये मैं लिनोड की जो गाइड है उस पर चला जाऊंगा, यहाँ क्लिक करूंगा तो, और यहाँ पर मैं अगर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मैं ये about dot GitLab dot com पर चला जाऊंगा, जो कि GitLab की अपनी वेबसाइट का लिंक है। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि इस गाइड का इस्तेमाल करते हुए चीज़ों को करूँगा, लेकिन अभी यहाँ पर क्या करते हैं ना कि हम लोग GitLab को Install करते हैं एक सर्वर पर। अब यहाँ पर ये पूछ रहा है कि भाई अपना एक ईमेल एड्रेस बता दो, Harry at CodeWithHarry dot com. मैंने यहाँ पर एक अपना ईमेल दे दिया। अब ये कह रहे हैं यहाँ पर कि कुछ एडवांस यू ऑप्शंस को आप भर सकते हो अगर चाहो तो, और यहाँ पर रूट करता हूँ और मैं यहाँ पर एक पासवर्ड दे देता हूँ। और यहाँ पर मैं अभी कोई डोमेन वगैरह सेटअप नहीं करना चाहता, मैं सिंपली यहाँ पर Ubuntu 20 LTS की जो इमेज है वो सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर मैं मुंबई इंडिया सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर शेयर्ड एट जी बी में या फिर dedicated eight G B actually select करूँगा। और उसका रीज़न मैं आप लोगों को बताता हूँ कि यहाँ पर जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है, मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ कि जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो eight G B dedicated C P U instance है, तो हमें डेडिकेटेड एट जी बी ही यूज़ करना पड़ेगा, हमारे पास कोई दूसरी चॉइस नहीं है। अब आप लोग ट्राई करके मुझे बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में अगर किसी ने नैनोड वन जी बी, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि चीज़ें नैनोड वन जी बी में भी काम कर जाती हैं, लिनोड टू जी बी में भी काम कर जाती हैं, तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताना। लेकिन अभी मैं ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते हुए रूट पासवर्ड यहाँ पर डालूंगा, ठीक है। I hope कि मैंने सही रूट पासवर्ड डाला है। और इसके बाद मैं क्रिएट लिनोड पर क्लिक कर दूंगा। अब ये कह रहा है कि मैंने यहाँ पर एक थोड़ा कॉम्प्लेक्स पासवर्ड चुन लिया है और यहाँ पर ये हमारी जो लिनोड है वो प्रोविजन हो रही है। So let's wait for it to provision and I be back. तो मैं यहाँ पर GitLab की इस गाइड को पढ़ रहा था और ये जो हमारी मशीन है बाय the way ये रन हो चुकी है। आप यहाँ पर नेटवर्क में आए, नेटवर्क में आने के बाद आप सिंपली क्या करें कि ये जो आपका रिवर्स डी एन एस एस को आप लोग कॉपी कर सकते हैं, या फिर अगर आप लोग ये I P copy करके नई टैब में हम लोग डालें तो देखते हैं क्या होता है। और आप देखो यहाँ पर ये नॉट सिक्योर्ड बता रहा है और इसने मुझे यहाँ पर जो है रीडायरेक्ट कर दिया। मैं एडवांस पर जाऊँगा और मैं प्रोसीड टू this URL करूँगा और यहाँ पर मैं रूट डालूंगा और पासवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा मैं बताता हूँ। तो पासवर्ड को पता करने के लिए आपको ये कमांड रन करना पड़ेगा और इसके लिए मुझे आना पड़ेगा यहाँ पर। सो मैं अपना टर्मिनल खोलूँगा और टर्मिनल खोलने के बाद मैं, उप्स, मुझे इसको कॉपी करना था एक्चुअली क्योंकि मैं इस मशीन में एसएसएच करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये करूँगा और येस करूँगा और मैंने अपना पासवर्ड डाल दिया है और मैं आ चुका हूँ इस मशीन के अंदर। सो, ये वाला नहीं था कमांड, मैं विंडोज़ वी का इस्तेमाल करते हुए ये जो कैट वाला कमांड है इसको डालूंगा और ये मेरा रूट पासवर्ड है और मैं ये मशीन डिलीट कर दूंगा। तो मैं दिखा रहा हूँ पासवर्ड आपको, वैसे अपने पासवर्ड्स किसी को ना दिखाएं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा, रिमेंबर मी करूँगा, साइन इन करूँगा और देखो मैं आ चुका हूँ यहाँ पर। अब मैं बिल्कुल इसको ना गिटहब की तरह यूज़ कर सकता हूँ। गिटहब का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि गिटहब काफ़ी पॉपुलर है और आप सभी ने अपने कोड्स को होस्ट करने का सोचा होगा गिटहब पे। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है ना कि गिटहब के सर्वर पे जाता है कोड, लेकिन GitLab है वो ओपन सोर्स है, आपके सर्वर पे रहता है कोड। अब आप में से कई लोग कहोगे यार कि क्या गारंटी है इस बात की कि आप ही के सर्वर पे रहता है कोड। तो यार GitLab का जो कोड है ना वो ओपन सोर्स है, लोगों ने चेक किया है। इनफैक्ट आप एक इंजीनियर से चेक करवा सकते हो अगर आप एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, और इनफैक्ट लोगों ने किया भी होगा कि जो GitLab है वो एक्चुअल में आपके सर्वर तक ही रखता है डेटा को, एंड ऑब्वियसली नेटवर्क से कम्युनिकेट वगैरह करेगा जहाँ तक जितनी ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन यहाँ पर GitLab आपका है, आपके सर्वर पे है। तो चलते हैं यहाँ पर पहला प्रोजेक्ट अपना क्रिएट करते हैं। मैंने क्रिएट अ प्रोजेक्ट पर क्लिक किया, मैं क्रिएट अ ब्लैंक प्रोजेक्ट पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर मैं हैरीज कोड के नाम से, या फिर एक काम करते हैं ई कॉमर्स के नाम से एक नया प्रोजेक्ट जो है वो हम क्रिएट करेंगे, इनिशियलाइज करेंगे इसको with readme, let's make it public, create project. अब यहाँ पर मैं एक ग्रुप चूज़ कर लूँगा और मैं रूट ग्रुप में डाल दूंगा इसको, क्रिएट करूँगा प्रोजेक्ट को एंड लेट्स सी कि ये क्रिएट होता है कि नहीं। और ये क्रिएट हो चुका है, इनिशियल कमिट, ये एक पब्लिक हमारी रिपो है। अब मैं अगर मान लो इसको शेयर करना चाहता हूँ तो मैं सिंपली इसका लिंक दे दूंगा और मैं इसको ज़रा इनकॉग्निटो से देखता हूँ कि ये चल रही है कि नहीं, चलना चाहिए, और ये चल रही है। तो कोई भी यहाँ पर आ सकता है, इसको क्लोन कर सकता है और कोई भी हमारे इस GitLab पर साइन अप कर सकता है। तो मैं यहाँ पर रजिस्टर कर सकता हूँ और यही वार्निंग मुझे यहाँ पर भी दिखाई जा रही है कि You can't push और पुल यूजिंग S S H keys. एक और वार्निंग मुझे दिखाई जा रही थी जिसको मुझे एक्नॉलेज करने को कहा जा रहा था कि कोई भी साइन अप कर सकता है, विच इज़ फाइन. आप यहाँ सेटिंग्स में उस चीज़ को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको डिसमिस करूँगा नोटिफिकेशन को, और यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटर के नाम से मेरा अकाउंट बना हुआ है और ये मेरे पर्सनल प्रोजेक्ट्स हैं। मैं चाहूँ तो एक साइन अप कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो एक नई रिपो बना सकता हूँ, एक ग्रुप बना सकता हूँ। इसको आप लोग जाकर एक्सप्लोर करें, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। अगर आप लोग चाहते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है जो कि मैंने अभी बनाया था ई कॉमर्स वाला, इसको क्लोन करना है तो आप इसको क्लोन कर सकते हैं। मैं एक काम करूँगा, एक बहुत ही बेसिक सी चीज़ करूँगा मैं, और वो ये है कि मैं यहाँ पर इसको क्लोन करूँगा। तो क्लोन करने के लिए मैं सिंपली या तो इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ, जिप, टारबॉल वगैरह डाउनलोड हो जाएंगी। लेकिन अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं कमांड यूज़ करके भी क्लोन कर सकता हूँ with H T T P S. तो मैं वो चीज़ भी आप लोग को दिखाता हूँ। तो अगर मुझे ये करना है, मैं एक नई टैब चूज़ करता हूँ और मैं अगर यहाँ पर लिखता हूँ गिट क्लोन, या फिर मैं इसको ना सीधा पेस्ट करूँगा, ये यू आर एल है और गिट क्लोन, और बट उससे पहले ना मैं सी डी डाउनलोड्स करूँगा ताकि मैं अपने डाउनलोड्स में सी डी हो जाऊँ। अब मैं इसको पेस्ट करूँगा और मैं एंटर मारूंगा और यहाँ पर आप देख सकते हो सी डी ई कॉमर्स करूँगा अगर और कोड डॉट करूँगा तो एक वी एस कोड इंस्टेंस खुलेगा जिसमें ये रीडमी फाइल है और यहाँ पर ये गिट भी कॉन्फ़िगर हो गया है। अब अगर मान लो कि मैं यहाँ पर एक Harry dot T X T लिखूँ, I am Harry and I was here, इस तरह के कमेंट्स बिल्कुल भी मत करना आप लोग, ठीक है। मैं बता रहा हूँ किसी भी रिपो में ये जस्ट एक GitLab का डेमो है। I hope कि आप लोग समझोगे इस बात को। आ, ये मैं अपने सर्वर पे कर रहा हूँ, ठीक है। मैं जस्ट यहाँ पर एक कमिट मार रहा हूँ जस्ट टू शो यू कि इट एक्चुअली वर्क्स, ठीक है। तो ये करने के बाद मैं क्या करूँगा कि इसको पुश करूँगा। तो let me commit first, yes, and let me push it after this. तो ये जो कमिट है ये मैंने डाल दिया है। क्या मैं पुश कर सकता हूँ इस रिपो में? मैं यहाँ पर इसको एक्सेप्ट कमिट मैसेज किया मैंने, ये स्टेज्ड है और यहाँ पर हे के नाम से मैं कमिट मैसेज डालूंगा और मैंने यहाँ पर कमिट कर दिया। मैं सिंक करूँगा चेंजेस को और यहाँ पर ये मुझसे कह रहा है भाई साहब अपना जो ऑथेंटिकेशन है, जो क्रेडेंशियल्स हैं वो डाल दो, ऐसे थोड़ा ना पुश कर दोगे किसी की भी रिपो पे। तो चलो मैं डालता हूँ क्रेडेंशियल्स और वही वाला पासवर्ड मैं चूज़ करूँगा जो कि मैंने अभी किया था। मैं ओके करूँगा और ये पुश हो जाएगा, ठीक है। Would you like Visual Studio Code to periodically run git fetch? Yes, actually this is helpful क्योंकि जब भी आप फैच करते हो तो आप लोगों का जो सर्वर पर चेंजेस हैं वो आ जाते हैं आपकी पीसी पे, तो काफ़ी हेल्पफुल होता है ये, ठीक है। तो अभी चलते हैं यहाँ पे सर्वर पे, देखते हैं कि ये चेंजेस आए कि नहीं आए। अभी देखो यहाँ पर एक रीडमी है, रीलोड करूँगा तो यहाँ पर जो Harry dot T x T है वो भी आ गया और आप देख सकते हो लास्ट कमिट का मैसेज हैरी था। और अगर मैं इसको खोलूँगा और मैं ये देखूंगा किसने इसको ऑथर किया, तो ये देखो मेरा नाम यहाँ पर आ गया, हैरी लिख कर आ गया। और ये जो चीज़ है इसने कहाँ से ली, ये इसने मेरे लोकल कंप्यूटर से ली है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि यूज़र्स बनाकर लोगों को एक्सेस दे सकते हैं और GitLab का प्रयोग बिल्कुल GitHub की तरह कर सकते हैं। और प्राइवेट रिपो भी आप लोग यहाँ पर बना सकते हैं अनलिमिटेड। एक टाइम होता था जब GitHub पे प्राइवेट रिपोज पेड हुआ करती थी, और जब प्राइवेट रिपोज गिटहब पे पेड हुआ करती थी तब लोग GitLab का यूज़ करते थे। मैंने पर्सनली इतना यूज़ किया ना इस सॉफ्टवेयर का, आपको क्या बताऊँ। और अपनी ऑर्गेनाइजेशन को मैंने एक जगह पर रेकमेंड किया था इसको यूज़ करना and that project actually was a hit और मुझे काफ़ी अप्रिसिएशन मिला था उस चीज़ के लिए, जस्ट because कि मुझे ये चीज़ मालूम थी कि GitLab को हम लोग इस तरह से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं और डेटा बाहर नहीं जाएगा। मैंने कन्विंस किया लोगों को कि डेटा बाहर नहीं जाएगा एंड एक्चुअली उन्होंने एक टीम के साथ बात वगैरह करके इस चीज़ को साबित कर दिया कि डेटा बाहर नहीं जाएगा and that project was a hit. तो इस तरह की चीज़ें ना क्या होती हैं, कभी-कभी आप लोगों को अगर मालूम है तो काफ़ी ईजी हो जाता है आप लोगों के लिए। बड़ी मशीन क्यों बनाई हमने? क्योंकि यार ये गिट है, ठीक है, गिटहब जैसा एक बड़ा पूरा क्लोन हमने खड़ा कर दिया है और कभी आप नहीं चाहोगे कि आपका कोड है कोई पुश पुल कर रहा है उनको दिक्कत आए, तो ये नैनोड वैनोड पे करने वाले काम है नहीं, ठीक है। बट ट्राई कर लेना, हॉबी के तौर पे हो जाएगा, मुझे भरोसा है पूरा, बट एक अच्छी मशीन बना लेना, खासकर अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए कर रहे हो तो। मुझे नहीं लगता कोई ऑर्गेनाइजेशन एक मशीन को पुल करने के लिए आप लोगों को परेशान करेगी कि यार ये छोटी मशीन बना लो। I don't think कि कोई ऐसा करता है, ठीक है। भाई यहाँ पर बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस हैं जो कि आप लोग खुद एक्सप्लोर कर सकते हो। Sky is the limit. GitLab की आप लोग डॉक्यूमेंटेशन पे जाओ और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को सीखने को मिलेंगी। मैं चाहूँ तो GitLab के बारे में अगर फीचर्स के बारे में एक एक करके बात करने बैठ गया तो ये वीडियो शायद घंटा भर से भी ज़्यादा का चला जाएगा, but I want you to do that. आप थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करो, मुझे बताओ कि आप लोगों को कैसा लगा ये video. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.